नमस्कार दोस्तों, indian premier league के 11वें सीजन के लिए 27 और 28 जनवरी को bangalore में ऑक्शन हुए। यहां मुंबई इंडियन टीम की ओनर नीता अम्बानी के बेटे आकाश भी मौजूद थे। ऑक्शन में सबसे पहले खिलाड़ी के रूप में मुंबई ने kieron pollard को खरीदा। उनके लिए 5.4 करोड़ की बोली लगी थी। वहीं 10 साल से मुंबई के लिए खेल रहे स्टार स्पिनर harbhajan singh अब इस टीम में नहीं है। ऑक्शन खत्म होने के बाद नीता अम्बानी ने कहा कि उन्हें हरभजन को नहीं खरीद पाने का अफसोस रहेगा। आपको बता दें कि harbhajan singh पिछले कई सालों से mumbai indians की तरफ से खेल रहे हैं। अब आईपीएल के 11वें सीजन में harbhajan singh ms dhoni की टीम chennai super kings के लिए खेलते नजर आएंगे। हरभजन को chennai ने उनके बेस प्राइस 2 करोड़ रुपए में खरीदा है। हालांकि पिछले सीजन में मुंबई ने हरभजन को कई मैचों में मौके दिए, पर वो कुछ कमाल नहीं कर दिखा पाए। अब हम आशा करते हैं कि वो कुछ करके दिखाएंगे। आपकी इस बारे में क्या राय है हमसे अवश्य शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।